हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू एल्क अकडेमी हमारी पहली न्यूस है फ्रेंड्स क्या अभी रिसेंटली मिनिस्ट्री आफ फाइनस ने इस्यू किया है गाइडलाइन्स फॉर्ट रीद्नन डूरल बैंक्स तू रीज रिसूर्सिस थूदा आईपी ओस एंड राइट्स एस्य अभी यह हेडलाइन पढ़के आपको इस न्यूस के बारे में समझ नहीं आएगा लेकिन जब मैं आपको इस न्यूस को अच्छे से समझाओंगा तब आपको इस हेडलाइन को बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा राइट तो सबसे पर दो आपको पता होना चाहिए कि रि भी होती है उसके अंदर सेंटल गवर्मेंट का कितना पॉर्शन होता है सेंटल गवर्मेंट का कितना परसेंटेज इंवेस्मेंट होता है फिफ्टी परसेंट फोर एक्जम्पल हम गुजरात की बात करें तो बरोडा ग्रामेंड बैंक बरोडा ग्रामेंड बैंक एक रिज गुजराद स्टेट कवर्मेंट में है गुजराद राजय के अंदर है तो उसमें स्टेट कवर्मेंट का कितना पॉर्शन होगा 15% और बाकी का 35% स्पॉंसर बेंग का पॉर्शन होता है अब यह स्पॉंसर बेंग क्या होती है तो यह स्पॉंसर बेंग कोई भी जो इतना नु यंदर 50 परशेंट सेंटल कशोन होता है 15 परसेंट स्टेट का प्षान होता है और 35 परसेंट जो इसकी स्पसेंवेंक होती है जह ईसको फार्वानसर सब्सक्राइब करती है परम उसका पूर्शन होता है आप देखोगे ना फ्रेंज कि जब भी कोई आप ग्रामीड बेंक के अंदर आप एकाउंट खुलवाओंगे न तब डेबिट कार अगर वह आपको प्रोवाइड करेगा न तो उसके अंदर दो बैंक के सिंबोल होगे एक तो बरोड़ा ग्रामीड बैंक का अगर फॉर एक इत्क आब भी के अंदर एक मेंसास्ट इसेंध्या क्या है कि वो जो नौरमल चौस यूनिवर्सल कमेर्शल बैंक के लाइक सब्सक्राइब करते हैं उनकी जो कस्तमर सब्सक्राइब के अंदर नहीं मिलती तो नॉर्मली कस्तमर्स है ना उसके नहीं करते अपने सब्सक्राइब करते हैं तो इसके लिए क्राइमिट बेंक के अंदर डिपोजिट बहुत कम हो रही है लेकिन लोग उसके अंदर डिपोजिट कम रख रहे तो पैसा लाहे का कहा से तो उसको कोई ने कोई जगा से तो पैसा रेज करना पड़ेगा आप यहां पर देख सकते हो कि 50% और 15% 65% तो यहां पर जो स्टेक है कोई एक पर्टिकुलर ग्रामिट बेंक का वो किसके पास है गवर्मेंट के पास चाहे फिर वो सेंटर्र गवर्मेंट हो या तो फिर पास तो पैसा है नए और बाकी का 35pha sod क्या है किसके पास है। अभी बेंको बरोडा के अपने ही बहुत ओ सीपे होते हैं तो भो अपने द्वारा स्पॉंसर ब्रामिट बेंक के गिले सीपी को झेले रिटी नहीं जै लेगी तो जब तक उससे समपाल जाएगा तब तक वो स् किसे जमानी में 100 से बी जादा ग्रामिट बैंक ती अभी मातर 43 ग्रामिट बैंक रही है कि उलिए कि कोई private investor invest कर सके इसके लिए ये हालत को सुधरने के लिए 2015 के अंदर 2015 के अंदर क्रामिट मेंक के structure को modify करने का decision लिया गया और वो अभी जाके implement किया जा रहा है कि सरकार ने क्या बोला कि अभी से क्रामिट बेंक के अंदर कि sponsor बेंक state government और सेंटर कर्मेंट का जो स्टेक है नवकुल मिला कि 51 परसेंट रहेगा और बाकी के जो others का स्टेक कितना रहेगा 49 परसेंट मतलब यहां पे अभी 49 परसेंट तग ग्रामिट बेंक private investors को invest करवा सकती है बना पैसा raise कर सकती है private investors से तो अभी ग्रामिट बेंको यह financial support प्रवाइड करने के लिए यह उनका structure के अंदर modification क्या recommendation 2015 के अंदर किया गया था लेकिन अभी वो implement करने की बात चल रही है तो यह 49 परसेंट जो private investors के लिए खुला रखा गया है उसकी लिए है यहां पे IPO के मात्य कर सकती है उसके बारें बात करते हैं कि जो RRB की जो net value है of at least 300 करोड हो उसकी जो net value है बराब उसका जो infrastructure वगेरा अगर सभी assets का अगर cool valuation किया जाए अगर उसका net value minimum 300 करोड है तो वही RRB IPO के मात्यम से पैसा raise कर सकती है जो RRB का minimum capital to risk weighted asset ratio above the regulatory requirement of 9% in each of the previous 3 years जो भी RRB ने लास्ट तीन साल के अंदर जो RBA के द्वारा जो mandatory है कि भाई हर एक bank और हर एक RRB को हर एक RRB को minimum capital to risk weighted asset ratio अभी एक ratio है एक capital और risk weighted asset ratio अभी आपको पता है कि बैंकों के लिए asset क्या होती है loan तो for example कोई RRB ने 100 रुपया 100 रुपया loan में दिया है risk weighted मतलब 100 रुपया की कोई RRB की made loan है क्या है made loan और capital उसके पास कितना है 900 रुपया तो यह capital to risk weighted asset ratio कितना हो गया 9 RBA के द्वारा क्या बोला गया है कि कोई भी RRB को minimum capital to risk weighted asset ratio कितना रखना है 9% मतलब अगर उसकी made loan 100 रुपया है तो उसके पास capital कितना होना चाहिए 900 रुपया मतलब minimum 9 रुपया तो होना ही minimum 9 होना चाहिए capital to risk weighted asset ratio अगर जो भी RRB ने last 3 साल से यह mandate किया है वही वो IPO से पैसा raise कर सकता है और track record of the profitability profit कितना होना चाहिए 15 करोण minimum 15 करोण in the last in at least 3 of the previous 5 years last 5 साल के अंदर minimum 3 साल के अंदर 15 करोण का profit हुआ हो वही RRB IPO का माधियम से पैसा raise कर सकती है RRB must not have any accumulated losses बारा मना कोई accumulate loss नहीं होना चाहिए उसका बारा मना कोई loss में चलती नहीं होनी चाहिए RRB the should adhere to the banking regulation act 1949 and the RBA at 1935 जो RRB है जो IPO के माधियम से पैसा raise करना चाहती है वह banking regulation at 1949 और RBA change act 1935 को adhere करती होनी चाहिए उसको follow करती होनी चाहिए RRB should not be under the prompt corrective action by the RBA और नाबाड, prompt corrective action क्या होता है कि जब कोई bank का बहुत ज्यादा NPA हो जाता है तब उसके उपर RBA के द्वारा और RRB के case के अंदर नाबाड के द्वारा उसके उपर prompt corrective action लगा जाता है कि for example वह bank ज्यादा परांचीस नहीं कोल सकता वह जो higher post वाले उसको salary नहीं दे सकता ज्यादा recruitment नहीं कर सकता तो ऐसे action लिये जाते है उस bank को सही पटरी पे लाने के लिए बड़ा बना तो जो RRB IPO क के मध्यम से पैसा रेस करना चाहती है वो कोई प्रॉंट करेक्टिव एक्शन के अंदर में नहीं होनी चाहिए तो अगर यह सब क्रेक्टेटिव करती होगी वही RRB IPO के मध्यम से पैसा रेस कर सकती है तो RRB को क्यों पैसा रेस करने के requirement हुई और वह कौन से अरब यह पैस जर्सलिया चला होगा फ्रेंड्स ओके हमारी नेक्स्ट निूसा फ्रेंस कि हमरी जो इनियन डिफेंस मिनिस्टर है रात्ना शींग वह एन एक्सटरल अफ्रस मिनिस्टर जो ऐससहनकर है वो विजिट किया हुऄ ए जप की जापान के साथ तो होती ही होती है उसके अलाबा ऑस्टेलिया यूएस ऑस्टेलिया यूएस और रसिया ये तीन कंट्री के साथ होती है मतलब इंडिया कौनसी कंट्री के साथ 2 तो मिंटिंग करती है तो चापान और अस्ते हाँ यू-यश और रसिया यह चार कंटי के साथ इंडिया की two प्लस two we मिटेंग होती है और यह टुप्लस टू मिंटेंग अंदर हमेशा कॉन पार्टीट करता है तो हर एक देश के जो डीफेंस pest और जो एक्सेली अफ़ेर मिंटर है वो पाठीशेवेट करते हैं तो यहां पर थू प्लस टुरह दो मिनिस्टर होते हैं कौन-कौन से डीफेंस मिनिस्टर होते हैं और एक्षन अफ़र मिनिस्टर है यह चार कंटीज के वो 4 व Answer ..कंटईज के डीफेंस Dim蓋 विच में यह इसमें किसी ने के-ई तरब से कमरें waited मेरे है रधनाषी है और हमारे जो एक्सराफिर्म सम 가까 कोण ये झालात आपको इतना पता जांगे इस 2 23 मिर्इटिंग के दोरान इंडिया और जापान के द्वारा एक दिसेल लिया गया इंडिया ओर जापान वो होड करेंगे फाइंटर एकससाइस बीट्विन दहेर पोर्स के बीच में नहीं हो ऊगे एर फोर्स इसके बीच में होगी बढ़ा बना ठीक है कि अभी रिसेंट ली बढ़ा बना कि जापान है स्टेकन अपार्ट इंड़ मुल्टिनेशन एक्साइज मिलन फॉर तो फॉर्स्ट टाइम इन मार्च 2022 कि अभी इंडिया ने एक एक्साइज होस्ट की थी मिलन बराब उस उस एक्सट बीचेश स्ट खालेटरों मालमण गें अभी देखो इंड्या र्भान के बीच में konkurs xas होती वह अपके जब ओश्ั emissionsoda है तो सबस्त बेलों तो ने उन्हीं में लिखेंट में बार्च गर्टेक घर्म गार् eel दर्मा गार्डियन और जापन इंडिया मेरी टाइम एक्सराइस यह धर्मा गार्डियन इंडिया और जापन के आर्मी के बीच में होती है यह जीमेक्स वो नेवी के बीच में होती है मलाबार मलाबार है ना वो इंडिया जापन यूएस और ऑस्टेलिया जो क्वाड कंट्री और यह इंडिया और जापन के मीच में एरफोर्स के मिच में कौन सी अक्सर होने वाले हैं फाइटर एक्सराइज बारा बना तो यह सब चीज़ें आपको याद रखनी है उसके लबाद टू प्लस टू मिनिस्टर के अंदर कौन-कौन करता है कौन-कौन सी कंटी के साथ इंडिया टू प्लस टू मिनिस्टर के मीटिंग करती है वो आपके एक्जाम पॉइंट ओफ वी से इंपोर्टर डिफरेंट्स वाइटिंग आपको इस न्यूज के अंदर अच्छे से समझ में आया होगा है हमारी नेक्स्ट न्यूज है कि म सब्सक्राइब करने के लिए हमारे जो प्यूज है जो मिनिस्टर कोमर्स इंडेस्ट्री है उन्होंने सेंट फ्रेंसिस को एंड लॉस एंजलेस तो युएसे में हैं वहाँ पे विजिट किया था तो अगर मैं इंडिया पेसिफिक एकोनोमिक फोर्म की बात करूँ तो कि इंडिया पेसिफिक एकोनोमिक फोर्म वस लॉंच जॉइंटली बाइद यू एस न अधर पार्ट्र कंटी अप इंडो पेसिफिक रिजियन पेसिफिक रिजियन कहां पर यह ओन्ट किया के था तोक्यो जापान के अंदर तोफोर्टीन मेंबर्स ऑप निडिया पेसि यह उसी पहली मीटिंग थी जो युएस के लिद्र वोग करता है युएस बारा बनना ओके और इसी इंडिया पेसे भी एकोनोमिक फरंवर के दोरान बारा बनना कि हमारे जो प्यूस गोईल है उन्होंने यूएस स्टाटप से तो लॉंच किया था जो हमने प्रीविएस वीडियो के अंदर देखा था सपोर्टिंग इंटर्पीनर्स फॉर ट्रांस्फोर्मेशन एंड अपस्किलिंग बारा बनना तेक सेट्व प्रोग्राम जो मिनिस्ट्रीव कॉमर्स इंडिस्ट्री का है और उस प्रोग्राम को यूएस के साथ लिंक करके यूएस स्टाटप से तो लॉंच किया गया था ताक कि मार्क पॉटल के ऊपर जाके यूएस के इंवेस्टर्स वो इंडियन स्टाटप के अंदर मेंटर बन सकते हैं ओके तो आइटिंग आपको इस न्यूज के अंदर समझ वाए होगा आपको यहां पर एक्जाम पॉन्टों के से क्या याद रखना है कि इंडिया पेसे भी ए ऐस्सेvid पारे वे खास करें Okay हमनी एक्सट्निज हैं कि इंडिया स्टेंज फ उन्ट क्रिप्तो एड़ाप्शन इंडेक्स क्रिप्टो एड़ाप्शन इंडेक्स ट्ट्वल इंदर इंडिया का रैंक हैं फॉन सा दॉछ नब्रबध भ्यारी प हैं डिया है फॉन से के Global Crypto Adoption Index Emerging Markets Lead in the Grass Roots Adoption अभी इस रिपोर्ट का नाम क्या है Global Crypto Adoption Index Emerging Markets Lead in the Grass Roots Adoption तो इस रिपोर्ट को किस के तुरह लोज किया है चैनलिस के तुरह अभी इस रिपोर्ट के इंदर टॉप कौन आया मतलब कौन सी कटरी ने सबसे ज़्यादा Crypto Currency को Adopt किया है तो वीटनाम वीटनाम इस रेंक्ट फर्स्ट इंदर Crypto Currency Adoption for the second consecutive year with an overall index ranking of the India stood at the fourth with an index score of the 0.663 तो वीटनाम फर्स नंबर पे आया है इंदिया फोर्थ नंबर पे आया है इसके तरह हड़ साल लॉंच किया राता है वो इसका थर्ड एडिशन था फर्स नंबर उसके अंदर बेतनाम आया है सबसे आदा Crypto Currency को Adopt करने में सेकंड नंबर पे फिलिपाइन सब नंबर पे यूक्रीन और फोर्थ नंबर पे इंडिया है राइट अगर मैं असेसमनिक की बात करो निस हो यहाँ पर यहाँ पर नहीं है रायं ऐकर 미 कि प्वेंटी से अंतर दस कंट्रीज से अपर मिडल इंकम कंट्रीज है और मात्र डो कंट्री जो हाई इंकम कंट्रीज और वो कण सी है यू एस और यूके बादा कोई याद रखना पड़ेगा 10 countries top 20 के अंदर तो 10 lower middle income country 8 upper middle income country और दो है ना high income country US and UK बारा मना तो आपको दो high income countries के बारे में याद रखना पड़ेगा बारा मना Vietnam shows extremely high purchasing power and population adjusted adoption across the centralized DeFi and peer-to-peer cryptocurrency tools बारा मना तो वितनाम के अंदर बहुत ही ज्यादा adoption बढ़ गया है cryptocurrency का actually friends cryptocurrency का adoption actually कोई भी country के लिए हाली का रहा के बिकोज आपको पता होगा अगर मैं cryptocurrency का बेस्ट example लूँ तो Bitcoin तो Bitcoin अगर मैं मेरे पास Bitcoin है अगर मैं Bitcoin के माध्यम से किसी और को donation करता हूँ तो ये चुट donation होता है न वो जो जिन दोनों person के में donation होता है उन दोनों को ही पता चलता है थर्ड पार्टी थर्ड पार्टी ये donation को track नहीं कर सकती और Bitcoin वो कोई भी जन्डेट कर सकता है और कितने भी Bitcoin को आप बना सकते हो और हाँ और Bitcoin एक ऐसी करन्सी के वो आप खुछ माइनिंग करके नि बना सकते हो राइट अगर अगर कोई ऐसी चीज कि आप एक पर्टिक्विलर इंडिविजल पर्टिशन भी उसको बना सके और फिर उसको चुली राइट तो यह थोड़ा सा वर्ल्ड की एकोनोमी के लिए हानी का रहा है यह यह रिपोर्ट कहना चाहता है ओके हमारी नेक्स्ट न्यूसर फ्रेंड्स के आर्मिय नहीं अभी अलौन किया है भारत बिल पेमेंट सीस्टम टू प्रोसेस्ट क्रॉस बोलर कि अभी तक क्या था कि फोर एक्जाम्पल कि आपको रेमिय टंस भीचना हो राइट और कौन से अकाउंट के अंदर कोई बैंक के एकाउंट के अंदर और वो एकाउंट के वैसी कंप्लेंट वाला होना चाहिए तो यह रेमिय टंस अभी तक आटीजी एस एनिएफटी और आई-एम-पी-एस के द्वारा बीज़ा जाता था बारा बंदन ओके अभी यही रेमिय टंस आप भारत बिल पेमेंट सीस्टम जो एनपी से के तरह लांच किया गया है उसके मात्यम से भी आप कोई भी के वाई से कंप्लेंट अकाउंट के अंदर रेमिय टंस पेज सकते हो है अब यह भारत बिल पेमेंट सीस्टम क्या है तो आपको पता होगा कि फॉर इंचामपल अगर आपके पास Google अधे हैं तो Google पेंदर आपको हर पार्टिक्लर हर महीने एक पार्टिक्लर दिन पॉर इंचामपल पांच तारिक ले लेते हैं तो पांच तारिक जो दूडेट ह करना है तो आपके मोबल में आटोमेटिकली वह मैसेज आ जाता है कि इसकी डियू डेट यह है आपका इतना बिल्ट जन्रेट हो गया है यह सब कीज़े हैं बारत बिल्ट में सिस्टम के ही देन है जो एनपी से के द्वारा लॉंच की गई है और अगर आप इसके अंदर आटो पे का option क्लिक करो के ना तो आपके जीतना भी बिल्ट जन्रेट हुआ ना तो वह हर मेंने एक पटिकुलर दिंग पे वह वह बील आप आपका आपका आपके अकॉन में से कड़ जाएगा तो यही सुवीदा जो एन राई उसको पता है कि मुझे मेरा सेलरी दस तारीक को होता है और मुझे 15 तारीक को मेरी फैमिली जो इंडिया के अंदर है जिसका एकाउंट के वाइसी कंप्लाइंट है और वहाँ पे मुझे सेलरी यह मेरा पैसा बेचना है और अगर वह कोई किसी काम के वाज़े से नहीं बेच पाता है तो इसके लिए यह सुवीदा है कि वह भार सिस्टम को अभी अलोग किया गया अर्बिया के द्वारा तो प्रोसेस अब प्रॉस्ट और इंबाउंट रेमिटन्सीज राइट ओके इस डिरेक्शन हैस्मीं इस्टियू किया गया है अगर मैं इसकी की पॉइंट के बारे में बात करूं तो चो अभी जो फॉरेंग इंव तो रिसीव अंडर तो रूपी ड्रोइंग एग्रिमेंट केंगी ट्रांसपर तो तो के वाइसी कंप्लाइंड बेनिफेसरी मेंग अकाउंट सुरू दर इलेक्ट्रोनिक मोड सब्सक्राइस अनिएफ्टी आइंपीएस अर्टीजेस वगेरा तो यह कि रूपी ड्रोइंग अब यह जितने भी डेमिटन से इसी होते हैं बाराब वह इस मोर से अभी तक ट्रांसपर के रहते हैं अभी बारत विल्पेमेंट से भी ट्रांसपर की जाएगे यह रूपी ट्रोइंग एग्रिमेंट क्या है इस अचैनल टुरी सिट प्रोश्टोर रेमिटन से फ्म दो अभी देखो इसका मतलब क्या है फ्रेंग्स कि फॉर एक्जांपल यूई के अंदर एक बैंक एक बात करें हम लूलू एक्सजेंज जो आज काल बहुत चर्चा में है लूलू एक्सजेंज जो यूई की एक कंपनी है जो रेमिटन सर्वीयस प्रोवाइड करती है बराबना क्रोस बोर्डर सर्वीस प्रोवाइड करती है और ये लूलू एक्सजेंज के से जो भी पैसा टांस्फर होता है ना पेलू जीन नहीं है ना स्ट एडरल बैंकि अपना पैसा अकंट खोूल के रखा है आइस लू जो एक्षाण्च बाद़ा पैसा टांसपर उसने अपना पैसा एकउन्ट खोलके रखा है वेस्थ्ट र एक्चाउंन प्रैट को एकउंड फेडल बंक के अंदर उस्य खोलके रखा है ये लूलू एक्सें से भारा remained तो ये संगर देंदускना पेमेनरना वह फे lepra होंगा वह और रूपी डिमाम से अहुता बैबी पैसाँ टांसपर होता है रेमिटंस के माध्यम से बार्या मनना यहाँ पी उसकी बारेंबाद चल रहीं तो वह अभी तक मीदेट बारें ने कर पाएगा है बारद बिल रिम small companies to facilitate the ease of the doing business. अभी देखों कि जो हमारे मिनिस्ट अपर्पार्ट अपर्स काहन है निर्मला सितना मन has further revised the definition of the small companies under the company's act 2013 by raising the thresholds for the PDAB capital from the not exceeding Rs.2 करूर to not exceeding Rs.4 करूर and turnover from the not exceeding Rs.20 करूर to not exceeding Rs.40 करूर. देखों friends अभी तक small companies की definition क्या थी अगर मैं बात करू 2021 की तो जो company की paid up capital 2 करोर तक की हो और जो company का turnover 20 करोर तक का हो वो small companies कह जाते थी 2021 से पहले जो company की paid up capital 50 लाग तक की हो और जो company का turnover 2 करोर तक का हो उसको small companies बोला जाता था लेकिन अभी 2022 के अंदर ये जो revise definition के अंदर जो company के paid up capital 4 करोर और जो company का turnover 40 करोर हो वराबना उसको small companies बोला जाएगा अभी देखों यहाँ पर criteria बढ़ाया गया है ज्यादा companies को small companies के category के अंदर शामिल किया गया है ताकि उन लोगों को small companies के जो schemes है उसता benefit मिले और ease of doing business को promotion मिले सिंपल बढ़ाबना ओकिम अभी यहाँ पर आपको यहाँ पर एक बात पता नहीं चल रही हूं कि पीड़ब capital क्या होता है तो फ्रेंट्स दो टाइब के capital होते हैं एक तो है authorized capital एक है authorized capital और एक है paid up capital दो टाइब के capital होते हैं तो 100 क्रोड की requirement है local लेकिन लोगों ने investment कितना किया है पचास करोड का तो इसकी पीड़ब capital कितनी हो गई पचास करोड की तो यह पीड़ब capital कितनी होनी चाहिए चार करोड रूपिया और turnover कितना होना चाहिए 40 करोड रूपिया तब ही वो small companies की category के अंदर आई के चार करोड तक की पीड़ब capital और turnover 40 करोड तक का हो तब वो small companies के category में शामिल होगे तो मिनिस्ट्र परपरेट अफेर्स के अंदर में यह डेफिनिशन को रिवाइस किया गया है राइट तरी विजन इस इंटिन टू इंपूर्व दर इस बिइंग बिजनेस एंड डियूस्ट अ कंप्लाइंस बर्डन ऑन था स्मॉल खेक हों तो कि उस्ट्राप जॉब्स जऑ इंप्लीमेंटिंगर कंपनी इस के पास मिनिस्ट्राप्रमारा में जो मिनष्ट्रा पाइन्स भी है ओक एंट सब्सित्रा समंच में होगा था हमारी नेक्स्टाइब कॉन्स की अभी रिसेंट लीं remaining रिसेंट व Dartmouth आं फेक्री एक national level का hackathon है to promote the speed breeding for the crop improvement देखो friends अभी इस news को हम अच्छे समझता है कि अभी recently Indian Council of Agriculture Research with its National Agriculture Higher Education Project and crop science division of the ICAR नो उन्होंने organize किया है hackathon 3.0 क्रितव गया एक national level का hackathon on promoting the speed breeding for the crop improvement देखो hackathon का मतलब होता है एक challenge एक competition एक competition launch किया गया है उसका नाब है क्रितव गया 3.0 किसके जरा यह competition launch किया गया है तो Indian Council of Agriculture Research का जो crop science division है और उसके अलाबाग निश्थन अग्रिकल्चर हाय रेजिकुशन प्रोजेक्ट बड़ा बनना तो यह दो संसा के द्वारा यह hackathon यह competition यह challenge क्रितव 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 गया है कॉनसे concept के उपर speed breeding for the crop improvement रहें यहां पे यह crop को जल्दी से grow करने के लिए without the use of the chemical fertilizer अगर कि इसके पास innovative solution है तो यह इक मिनिक दर टेकनोलोजी एंड यह का मतला भी ज्यान मिनिक दर नॉलेज वरा बना तो प्रोग्रम इस इन लाइन बिक दर नेश्टन एज्योकेशन पॉलिशी 2020 रहें इन इस competition students faculty and innovators interveners from the any university or technical institute across the India can apply and participate as a group इस competition के अंदर कोई भी faculty कोई भी student या तो फिर कोई भी इनोवेटर कोई भी इंटर्पिंटर यहां पर participate कर सकता है तब पार्टेसिपेटिक ग्रूप सेल भी कंजिस्ट ओफ मेक्सिमम पूर पर्संस विच नॉट मोर्ट तेन वन इनोवेटर और दर इंटर्पिंटर के यहां पर इन चाहर मेंबर तो हो सकते हैं लेकिन एक फैकल्टी या तो फिर एक इनोवेटर या तो फिर एक इंटर्पिंटर से ज्यादा ग्रूप में नहीं होना चाहिए वहलाब तीन स्टुटेंट्स मिनिमम होने चाहिए सिंपल बराबना बड़ अभी अब तो है न चेक्नावी स्टुटेंट्स मिन उसिएं यह अब कितने लाग तक पराइस जी सकते हैं फांच लाग तक का प्राइस जीज शकते हैं पांच लाग तक प्राइस बाराबना यह अभी अगर में हां तो इस टेप के मदद से क्या होगा तो कि जो स्टुडेंस को फैकल्टी के पास इंटर्विनर्स के पास कोई आइडिया होगा क्रॉप इंपूर्मेंट को स्पीडी बनाने के लिए तो उनको यहां पे एक प्लैट्फॉर्म मिलेगा सिंपल अभी यहां आटन 3.0 है जिसका नाम है करिता गया तो इसी तरह हैकातन 1.0 और 2.0 भी होगा तो 1.0 किसके ओपर फोकस था ब्लब 21 के इंदर लॉंच किया गया था जो इनोवेशन इन डॉफाम मेकेनाजन के उपर फोकस था 2.0 तो जार 21.2 कि आउज कि ओपर फोकस था ब्लब फोकस यह तूप नोच करने तो उसका फोकस ही रहा था और यहां पर यह साल यह ताटान कौन रॉंच करता है वह आपके एक्जम्प इंटीव इस इंपोर्ट है ऑके फ्रेंज और यहां पर पर स्थुदेंश को कितना इना मिलता है पाँच लग तक बार्वन नंग हमारे नेक्स्ट न्यूज है वाइट पेपर हालेटिंग अर्बन वेस्ट वोटर सिनारियो इन इंडिया एंड एट आई डवीए वल्ड वोटर कॉंग्रेस एंड एग्जीबिशन 2022 इन कॉपिन हेंगन डेनमार्क सकतेंध sensory खोने सेट्रे प्रेंड्स सप्टेंबर 12 को गोशी चुंगिह एक और ऑर कि सोपर था और ल्रमार्क मलचेक करण को और दोफित शरक जोट सकति कीडिया भालत बनार्च। कि और यह कहां पर नौच क्या गया टो नौच क्या गया है इंस्टोन बटर एस्सोटेशन वर्ड वॉर्टर कॉंगरेस एन एक्जिबीशन बूजर बाईस जो कॉपिन हेंगन डेन्मार के अंतर जो इदर एब यह इवेंट हुआ बहां पर लॉंच रोज क्या है अर्भन वेस फोकस ऑन ग्रीन हाइड्रोजन डिन्यूबल एनर्जी एंड वेस्ट वाटर मेरेजमेंट देखो एक्जाम प्रेजमेंट के बहुत बारी एक्वेशन आभी चुका है कि ग्रीन से पार्टनर से में इंडियान कोंसे कंटी के साथ किये हैं डिन्मार के साथ किये हैं और कौनसे raining Topic के ऊपर, Grain Hydrogen के ऊपर, Renewable Energy के ऊपर और Waste Water Management के ऊपर यहां पर, बैस वटा मेरेजमेंट के ऊपर एक रिपोर्ट बहुंच किया गया है, अरुबन वेस्वोटर सेनारियो और यह इस रिपोर्ट के अदर लिखा गया उस पेपर को क्या बोलते हैं वाइड पेपर ? बहा इंधर रिंट्रली टिंग वेच वस फॉर्म्म ए गवर्मेंटूज्ट पपार्ट्नुर्मस फ्रम्शन ज़ल्सकती निश्टर मिशन फेल्ट जुट्री को बनाती हैन उनिट अब्च्छनचा इंधर एंडेन्मान टेकों नी उचिटिटी दिजाइंग वारा बनना है यह वायओ क्या है। है नेीँ आन्डेन्गी कौंं बॉननाता है। यह वायओ क्या है। तो यह सब कि अभी situation क्या है और आप इसको कैसे इंप्रूव कर सकते हो यह सब चीजह यहाँ पर रिप्रेज़ की जाते हैं वाइपेपर के अंगर बाराबन आप वियस्ट वाटर के रिकाड़िंग मैं नियुक्ती ज्क्ति नेके नियुग्स के नियुग को लिए भ kidding और बाले न्युग्स में रुन रप फिन में वे वे का ही ङ wanna some है। अ यूटी नियुग्स नेके में वे अ रफंट्ट रिवीजज्स के विझा है रुटे गवर ड्सेरिय के लिएалог 2022 जो हुआ था लंडन के अंदर जो होने वाला है लंडन के अंदर लंडन UK के अंदर बराबना वो उसकी final appearance होगी on the ATV circuit the key reason made his retirement was a series of the injuries right देकिंग यह retirement बहुत ही important है because बहुत ही जाने माना बहुत ही famous personality Roger Federer और उन्होंने अभी announcement किया है retirement कहां से professional tennis से बराबना उनकी last tournament कौन सी है liver cup right जो लंडन UK के अंदर होने वाली है okay अगर मैं रूजर फेडरल के achievements के बार में बात करूं तो ही प्रेंड टोटल मैचिस अप्तर 1526 इन बारासो एक कावन सेकेंड इन दो ओपन एरा बिहेंड यूएस जीमी कॉन नोर्स बारासो जूओ तेर अभी तक एक मात्रा खिलाडी जीस ने रूजर फेडरल से ज्यादा ज्यादा मैचिस जीते हैं बारासो जूओ तेर बाराबन वह कौन है जीमी कॉन नर्स जो यूएस के थे बाराबन और और सेकेंड नबर पे भूजर फेडरल उन्होंने 1526 मैच खीली है उसमें से बारासो एक कम उन्होंने जीती है उन्होंने 20 ग्रांसलेम जीते हैं अभी आपको पता है कि टैनिस के अ चार ग्रांसलेम होते हैं कौन-कौन से विमल्डन यूएस ओपन फ्रेंच ओपन और ऑस्टियन ओपन राइट इस चार ग्रांसलेम होते हैं तो इस चार ग्रांसलेम को मिला कि उन्होंने कितने ग्रांसलेम जीते हैं अपने के रिकेंदर 20 ग्रांसलेम जीते हैं बराबन उसम और उसके अलवा उसके अलबाव और उसके अलबाव उन्हें पांट सीजन वर्ल नमर रहे थे तो ये वी उनका एक रैकोड है उनका जो पर तेटी ग्रांसलिम का जो रेकोर्ड है बरावन वो थर्ड हाइस नहीं सबसे पहले जो अगर मैं में में कहिए बात करू तो रफ़ेल नाडल जिनुञान करते है और जो कवी जिनुञान ट्वेंटी वन ग्रांसलिम गीते हैं अभी तक और रोजर फिर्टेम ट्वेंटी ग तरण स्कूपिखेस अमें के अंदर जीतने वाले अगर मेंचे जीतने वालेवे आपरशन वौह ही कि चार असेट सब्सक्राइब होते हैं तो सब्सक्राइब कोंकरते अपने के अंदर जो पर रिधताइब नट्वरेशनी 이am 36 years के age उपर उन्होंने world no.1 बनने का एक record बनाये था बराबना राइट and remaining at the top of the rankings for the record 237 consecutive weeks तक वो world no.1 रहे थे बराबना ओके he is also the oldest man's player to win the Wimbledon in 2017 at the age of 35 years बराबना तो Wimbledon को इतने वाले oldest player भी वो बनने थे दुरा 17 के अंदर he is the only player to reach the finals of the four slams in the season 23 बराबना तीन बार चार्ग नास्टेव के final में जितने पहुतने वाले वो एक player है दूरर 6,7 और 9 के अंदर बराबना he is the only man's player to win at least 10 titles on the clay grass and hard courts बराबना तो यह बहुत सारी achievements आपको याद रखने पड़ेगी एक unique player तो जो अभी retirement announce किया है tennis के अंदर से ओके फ्रेंड्स है कि हमरी next न्यूस है फ्रेंड्स कि अभी वर्ल्ड का फॉर्स्ट इंटर कॉंटिनेंटल कानीवर प्रांस लोकेशन अभी हुआ प्रोजेक्ट चीता के अंदर टोटल आठ चीता को नामीबिया जो आफ्लीकन कंट्री से वहां से कुनो नेसल पार्क में लाए गया है कुनो नेसल पार्क का पर स्थीत है मध्यपदेश के अंदर स्थीत है बरा मना प्रोजेक्ट चीता के अंदर में बरा मना राइट तो उसमें से पांच फीमेल है और तीन मेल है टोटल आठ चीता को नामीबिया से कुनो नेसल पार्क जो मध्यपदेश के अंदर स्थीत है मह और यहां पे आठ चीता को गुरों नेसर पार के अंदर लाया गया है जो वल्ड का पहला इंटर कॉंटेंटर का निवल ट्रांस लोकेशन है राइट यह निस्टा टाइगर कंसर्वेशन और वही संस्ता है जिसने टाइगर की पॉपिलेशन को जो 2022 के अंदर डबल करनी थी वही चीज उसने 2018 के अंदर डबल कर दी थी 2015 के अंदर उसने प्रोजेक्ट टाइगर अपने आथ में लिया और 2018 के अंदर उसने टाइगर के अपुलेशन को डबल कर दिया जो 22 का टार्गेट था तो वही संसा यह ने यह प्रोजेक्ट चीता को अगर मिन चीता की बात करूं, तो चीता मिस विदली रुड़ले रिगाड़ले रेगाडर इस प्लैंटा सीता इस वर्लेंड इस वरूलरेबल जाल पोलिषना कि डूख करूं सेवन थांसर इंडिविडिल्स अभी दुनिया के अंदर साथ जार से कम चीता रहे गए है बराबना और इंटरेशन उनियन फॉर्टा नीचर के त्वरा उसको वॉल्नरीबल स्पीसिस के अंदर पें डाला गया है बराबना एंड चीता जो वर्ट का सबसे फास्टेस्ट लें कि पीम मुदी विजिट था समर कंड उस्बिकिस्तान और 15-16 सब्टेंबर बाराबन कू अटेंड तर 22nd मीटिंग ऑफ दा कांसिल ऑफ दे हेड ऑफ द शांकाई कोपरेशन ओर्गरेजन स्यों 2022 और यह समीट को चैर किसके तरह किया गया तो जो प्रेसिडेंट है उस्बिकि समर कंड उस्बिकिस्तान के पास है उस्बिकिस्तान पर है यह उस्बिकिस्तान के पास प्रेसिडेंसी तशकंध है रहे नॉर्मली जो सभी ग्रूप्स की जो मीटिंग होती है ना बरावन वो नॉर्मली कैपिटल के अंदर होती है तो आप अगर एक्जाम में अगर आप यह पढ़के नहीं रहे होगे ना तब उस पे किसान के कैपिटल को टिक करके आओ गया यह समरकन के दूरू को यह मीटिंग हुई है और इंडिया की तरफ से किस ने रिप्रेजन किया है प्यम मोदी ने अगर मैं स्यों की बात करूं तो यह स्यों पंद्रा चुन दूजर एक को एस्टाइबिस किया गया था कहां पे शंगई चाइना के अंदर तब में पर्मेनेंट एक्जेकुटी पॉडि ऑफ दो एस्टाइबिस किया कि शंगई चाइना के अंदर 2001 के अंदर लेकिन उसका हीटवटर का आप हैं बेजिंग चैना के अंदर राइट एस्टाइब आठ फूल मेंबर है जो चे ओरिजिनल मेंबर है क्वड़कुड से चाइना कदकिस्तान किर्गिस्तान रस् से एस्टी को सेकर्डी जनल का नाम क्या है जैंग मिंग जो कहां से मिलों करते हैं चाइना से तो यह चीज़ा आपको उसके स्टेटिक फैट्स के बारे में याद रखना है और इस पर कि समीट के अंदर एक यूनिक चीज़ हुए कि अभी से से के अंदर क्या डिसेड किया मिल गया है कि फोर एक्जांपल दो30 की जो 100 k ke प्रेशिदरं सब्सक्राइब इंडिया के पास है इंडिया होस्ट करेगी उस कंट्री का कोई एक सीटी को तुरीजम एंड कल्चरल कैपिटल अनौंस किया जाएगा वालब उस सीटी के अंदर पूरे साल कुछ ना कुछ प्रोग्राम होते रहेगा और उसको एक टूरीजम का एक्सपोजर मिलेगा तो यहां पे निए के पास है इसके लिए zeo के ग्वारा फ़स्ट एवर सीटी तूरीजम और क्ल्चरल कैपिटल अनौंस किया गया है और कौन सीट्री को यहां पे एसीटी का टूरीजम एन कापिटल बनाया गया है नियर्टेश्ब के लिए वारा नंची को वारा नशी को रहेइग यह इसी मिटिंग के दोरान इंडिया ने तुक ओवर किया है उस्पीकिसान से प्रसिदेंसी इंडिया ने ले दी है विद्धार 30 की लिए इंडिया विल्ट प्रसिदेंसी आप गुरूप फोर दे ये कब तक सप्टेमर 2023 तक परामना में नेक्स्ट मीटिंग अब ते कहां पर होगी इंडिया के अंदर ओके हमारी नेक्स्ट नूस आ फ्रेंड्स वर्ट रिस्लिंग चैंपिएंशीब अभी रिसेंटली हुई और यह वल्ट रिस्लिंग चैंपियंशिफ पुनिया इंट वीनेश फोगर्ट उन्होंने बरॉन्स मिडल जीता उसके बारे एडिशन दो वर्ल रेसिंग चेंपियंशीब और वर्ल रेसिंग चेंपियंशीब 2022 वाज हेल कहां पे बिलिग्रिट सरीविया के अंदर और यहां पे युएसे ने पॉइंट टेबल को लीड किया है फोटल 15 मेडल जीते हैं युएसे ने राइट सेकेंड नमर पे जापन थर इस फोगट अगर बजरण पुनिया की बात करूं तो इंडिया के जो बजरण पुनिया जो हरेना से बिलों करते हैं उन्होंने यह 65 kg के अंदर यह मेडल जीता है राइट इस फोर्थ चेंपियंशीम मेडल उन्होंने यह वर्ल रेसिंग चेंपियंशीब को चौथी बार ज चेंपियंशीब का चीन बार उन्होंने ब्रांज जीता है एक बार सिल्वत जीता है इस ऑंगाचार ऑणली रेसलर फॉर मेंडल इन्ट इन वर्ल रेसिंग चेंपियंशीम बजरण पुनिया राइट अकर बर बजरण पुनिया की बात करूं तो वो अठाई साल ओल है उन्ह सब्सक्राइब करते हैं उन्होंने दो गोल्ड मेडल जीते हैं 2018 के अंदर और 2014 के एसेंट गेम्स के अंदर अभी दिशानी 2020 के अंदर टोक्यो ओलम्पिक्स हुआ था उसमें उन्होंने प्रॉन्स मेडल भी जीता है इस फर्स्ट इंगें डेंक वर्ल नमबर वन इन एनी केटेगरी तो यह बद्रंग पुन्या के बारे में आपको पता होना चाहिए अगर में विनेस्ट की बात करूं तो विनेस्ट का यह सेकंड वर्ल्ड रेसिंग जेपेंशिंग मेडल था बरामना एक वह गोल्ड मेडल इस रहे चुकि अभी जो कॉमन वेल्ड गेम्स जो 2022 अभी जो हुआ था उसमें उन्होंने गोल्ड मेल जीता था बरामना जा और यह पॉल्ड रेसिंग champion scholarship का उनका second medal है उन्होंने ए 2nd bronze medal जीता है वर्ल रेसिंग championship के अंदर बरामना अगर मैं मैं विने स्पोर्ट के बात करूं तो बिकमी फिर्स इंदिन मोमें डेसलर तो बीग नंग इन बोथ कमछन वहें अजिकान गेम स्पारोन दो कमछन नहीं से आधिक कामछन गेम पीद्वी पेहली इंज्मीप मैं है in addition to the Asian championship in 2021 उनको awards भी बहुत सारे मिले हैं the government of India has honored the Venus Poker with the Arjuna Award in 2016 इंद राचिव गादी खेले रहता एवर्ड in 2020 Poker become the first Indian athlete to be nominated for the Louris World Sports Awards in 2019 राइट तो यह बहुत सारी achievements Venus Poker के बारे में आपको याद रफने पड़ेगे friends बारा बनना तो आइए अपार चिस सभी उन्यूस कंदर अच्छे समन में आयोंगा फ्रेंज थेंकि प्रेंज बाइए